बिग बॉस सीजन 16 को अर्चना गौतम ने बहुत कुछ दिया अर्चना ने अपनी बेजती करवाई लेकिन शो को कंटेंट बिकिनी गर्ल से ही हासिल हुआ चाहे वो अर्चना अब्दू की लड़ाई हो चाहे अर्चना प्रियांका का जगड़ा चाहे किचन के मुद्दे हो या टॉयलेट साफ ना करने की बात अर्चना ने एक भी मुद्दा अपने हाँखों से जाने नहीं दिया मगर कैसा हो अगर हम आपको कहें कि इतनी शानदार जर्णी के बात भी अर्चना गौतम ने बिक बॉस में सबसे कम कमाई की है जी हाँ अर्चना इस सीजन की वो कंटेस्टेंट रही जिसे मिला सबसे कम पैसा बता दे कि अर्चना गौतम पर वीक सिर्फ तीन लाख रुपए ले रही थी और अर्चना ने एक्स्टेंशन के बाद भी तीन लाख रुपए ही लिये ऐसे में अठारा हफ्तों के तीन लाख के हिसाब से बनते हैं 57 लाख जिहां पूरे सीजन सिर्फ 57 लाख ही कमा पाई अर्चना गौतम वहीं बिग बॉस के बाद या बिग बॉस के दौरान अर्चना के हाथ में कोई प्रोजेक्ट लगा नहीं है लेकिन अर्चना जितना पब्लिक आपको प्यार दे रही है उसके बाद ये बात तो हम ग्यारेंटी के साथ कह सकते हैं कि अभी आपकी जोली में काम ही काम आएगा फाइनल कॉट निउस्टेस्क